अगले साल लोकसभा के चुनाव होने हैं। गठबंधन और जोड़ तोड़ का खेल भी अपने चरम पर है। जहां एक तरफ nda अपना कुनबा बढ़ा रही है, तो वहीं विपक्षी दलों का समूह यानी कि india अंदर खाने ही सही लेकिन सीटों की जोर आजमाइश में फंसा हुआ है। यूपी पर तो हर एक पार्टी का खास फोकस है और हो भी क्यों ना, अकेले यूपी से 80 लोकसभा सीटें जो निकलती हैं, जिसमें क्षेत्रीय दल निर्णायक भूमिका निभाते हैं। अपना दल एस और सुभाषपा फिलहाल nda का हिस्सा है, जबकि महान दल ने तो बसपा के समर्थन में प्रचार प्रसार भी करना शुरू कर दिया है। लेकिन अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि mayawati भी nda का हिस्सा हो सकती हैं। फिलहाल जिस तरह mayawati प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए nda और india पर हमलावर है, उससे तीसरे मोर्चे की हवा को ज्यादा तूल मिल रही है। कहा जा रहा है कि अभी तक जो दल इन दोनों गठबंधन के साथ नहीं गए हैं वो इस मोर्चे में शामिल हो सकते हैं, लेकिन mayawati से हाथ मिलाने के लिए अंदर ही अंदर हर एक पार्टी कोशिश कर रही है। इसके पीछे की वजह बहुत बड़ी है। राजनीतिक परिवेश में ऐसे कई हालात बने हैं जब mayawati अपने एक अलग गठबंधन के साथ मिलकर पूरी सियासी खेल भी पलट चुकी हैं। 38 साल पहले यानी कि 1984 में बनी bsp, जो साल 2007 में उत्तर प्रदेश में भारी बहुमत लेकर आई थी और अकेले अपने दम पर यूपी में सरकार तक बनाई थी, जिसके बाद कई मौके आए जब mayawati की पार्टी किंग मेकर तक साबित हुई है। यूपी में जब राम जन्मभूमि का विवाद हुआ, जिसके बाद बीजेपी को राज्य की सत्ता तक गंवानी पड़ी थी, उस समय ये bsp ही थी जो 1993 विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन करके बीजेपी को उत्तर प्रदेश में उखाड़ कर फेंक दिया था। उत्तर प्रदेश में हुए 1993 के विधानसभा चुनाव में bsp को 55 सीटों का फायदा हुआ और bsp 67 सीटों पर जीत कर सामने आई थी। mayawati की पार्टी आज तक लगभग सभी पार्टियों के साथ गठबंधन में रह चुकी है। यूपी में साल 1996 में हुए विधानसभा चुनाव में bsp देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस के साथ भी गठबंधन में रही थी। हालांकि इस चुनाव में mayawati को सीटों के लिहाज से तो फायदा नहीं हुआ, लेकिन वोट फीसदी में bsp का बहुत बड़ा इजाफा हुआ था। bsp को इस चुनाव में 66 सीटें मिली और करीब 28% तक वोट शेयर भी हासिल हुए थे। इसके बाद फिर bsp ने गठबंधन किया। bsp ने साल 1997 के चुनाव में बीजेपी के साथ सरकार का गठन भी किया था। अगर लोकसभा चुनाव की बात करें तो bsp को साल 2009 के आम चुनाव में कुल 20 सीटें हासिल हुई थी, जबकि उस समय यूपी में बीजेपी को केवल 10 सीटें ही हाथ लगी थी। हालांकि उसके बाद 2014 चुनाव में पार्टी शून्य पर जरूर सिमट गई थी, लेकिन पिछले लोकसभा चुनाव में यानी कि 2019 में पार्टी के खाते में 10 सीटें आई थी। राज्य में समाजवादी पार्टी को केवल 5 सीटें मिली थी। ऐसे में mayawati के लिए ये चुनाव साख बचाने का चुनाव है, खोई हुई जमीन को तराशने का चुनाव है और खुद को साबित करने का भी चुनाव है, जिसके लिए mayawati बिना शोर किए चुनावी तैयारियों में जुट गई हैं। सियासी गलियारों में तो ये चर्चा जरूर आम हो चुकी है कि mayawati लोकसभा के लिए कोई तैयारी नहीं कर रही हैं, लेकिन mayawati कभी सियासी शतरंज का पासा पलट दे कुछ कहा नहीं जा सकता है।